तो दोस्तों, एक और नया दिन और मैं baljeet parmar हाजिर हूँ एक नया किस्सा कहानी लेके आपके सामने। कल आपने सुना कैसे गुरु साटम के गुरु pandurang pawle का ब्रूटल मर्डर दिन दिहाड़े मुंबई के एक भीड़ भड़के वाले इलाके में हुआ, जिसमें सैकड़े लोगों ने वो दहशताना मंजर देखा। और उसके बाद उदय होता है गुरु साटम का अपना career as a don of that particular area called Parel. अब उस्ताद बनने के बाद, उस एरिया का सबसे बड़ा दादा बनने के बाद गुरु साटम के लिए सबसे बड़ी समस्या ये थी कि गैंग को चलाने के लिए पैसा कहाँ से आएगा। पुलिस से भगौड़ा लोगों के खर्चे, कुछ लोग जो जेल चले गए थे उनके परिवार वालों को देने के लिए खर्चे, उनकी ज़मानत वगैरह केस लड़ने के लिए वकीलों के खर्चे, और उसके अलावा पुलिस वालों को जो एक चुप छुपा के चुप चुपीते एक जो हफ्ता दिया जाता था वो देने के खर्चे, वो करने के लिए गुरु साटम को लगा कि जब तक उसका अपना रुतबा इतना बड़ा नहीं हो जाता कि लोग चल के आके हफ्ता दें, तब तक उसको किसी बड़े आदमी के साथ हाथ मिलाना होगा। pandurang pawle का मर्डर 1989 में होता है, मैं कल आपको बताना शायद भूल गया था। तो 89 में मर्डर के बाद छोटा राजन देश छोड़ने के चक्कर में था या शायद छोड़ गया था। अशोक जोशी का 88 दिसंबर में मर्डर के बाद छोटा राजन का तकरीबन पूरा गैंग बम्बई छोड़ के दुबई में डेरे लगा लिए थे। पुलिस उनके पीछे लगी थी। छोटा राजन को भी किसी ऐसे शख्स की ज़रूरत थी जो बम्बई में रहता हो और उसके बचे कुचे गैंग के जो लोग थे उनका संभाल करता हो, कर सकता हो। तो उस मौके का फ़ायदा उठा के गुरु साटम ने छोटा राजन के साथ हाथ मिलाया और उस हाथ मिलाने में गुरु साटम की मदद की वरदा राजन मुडलियार के लोगों ने, क्योंकि वरदा राजन भी उस ज़माने तक मुंबई छोड़ के मद्रास चला गया था, लेकिन उसके गैंग के लोग काफ़ी सक्रिय थे, बहुत बड़े बड़े लोग थे, बहुत बड़ा बेस था उसका बम्बई में। तो वरदा राजन के लोगों के साथ मिलके गुरु साटम ने छोटा राजन के साथ दोस्ती की और दोनों ने फैसला किया कि आगे से काम मिल के करेंगे। और उसके साथ मिलने के बाद जो हफ्ता जो पावले के मरने के बाद वो जो कारदार एरिया था, जो गराजेस थे कारों के, उन्होंने हफ्ता देना बंद कर दिया और वो हफ्ता शिवसेना के वर्कर्स ने कलेक्ट करना शुरू कर दिया।
और उसका सबसे बड़ा रीज़न था जो उस इलाके का एमएलए था विठल चौहान, वो एमएलए था लेकिन बहुत बड़ा दादा भी था अपने आप में। तो एक पॉलिटिकल पावर, एक एमएलए, एक शिवसेना के साथ जुड़ा हुआ, और शिवसेना की काफ़ी सारी वर्कर यूनियन चलती थी, तो उनका सहारा लेके वो जो कार बाज़ार वाले कारदार जो मैकेनिक थे, जो गराजेस चलाते थे मालिक, उन्होंने हफ्ता डायरेक्ट शिवसेना को या एक तरफ से कहो कि विठल चौहान को देना शुरू कर दिया। तो ये बहुत बड़ा झटका था गुरु साटम के लिए। जो आमदनी का सबसे बड़ा साधन था महीने का, वो उनके हाथ से निकल गया। अब वहाँ से शुरू होती है गुरु साटम की पॉलिटिकल दुश्मनी। आ, ये, ये इसमें एक बात और याद रखिए कि जो pandurang pawle था वो भी पॉलिटिशियंस को पसंद नहीं करता था। उसने कभी किसी भी पार्टी के साथ मिलके कभी कोई काम नहीं किया। तो वही बात गुरु साटम में थी, वो भी किसी पॉलिटिकल पार्टी के साथ मिलना नहीं चाहता था, ना उनके साथ किसी किस्म का कोई व्यापारिक संबंध रखना चाहता था। तो जो परेल वर्कशॉप का हफ्ता आता था वो गुरु साटम का एरिया था, उसके घर के पास था, वो शुरू हो वो शुरू हुआ। तो वर्कशॉप से आए वो जो चोरों के जो स्क्रैप डीलर से हफ्ता आता था, उसको लेके गुरु साटम ने अपने गैंग को मजबूत करने की कोशिश की। और साथ के साथ उसने विठल चौहान को बचपन से जानता था, उनका उनका एक एरिया में उसी इलाके से विठल चौहान जीतता था। और विठल चौहान का ऑफिस और घर, वो एक सीमेंट चौल उसको कहते थे, वो मोरारजी मिल के सामने अक्रॉस द रोड एक बहुत बड़ी चौल थी, सीमेंट चौल, उसमें दो घर थे विठल चौहान के, एक में खुद रहता था और दूसरे में उसने ऑफिस बनाया हुआ था। वे पंद्रह बीस लड़के हर समय उसके साथ रहते थे। उसके साथ ही एक और रूम था इंदू मिल के गेट के पास, वहाँ पे उसके लड़के हमेशा बैठे रहते थे। तो पूरी एक दादागिरी वाला रहने सहने का तरीका था विठल चौहान का। तो गुरु साटम ने कई बार विठल चौहान से बात की कि भैया देखो, वो जो हमारा हफ्ता था, हमारा इलाका था, उसमें हमने आपको पहले भी प्रॉमिस किया था कि पचास हज़ार रुपया महीने का आपको देंगे और बाकी का जो है वो हम लेंगे। लेकिन अभी आपने वो जो अरेंजमेंट था पावले के मरने के बाद आपके लोग पूरे का पूरा हफ्ता वहाँ से वसूलने लग गए, वो अच्छी बात नहीं है। तो आप ये सिस्टम जो है दोबारा जो पहले था वो शुरू कीजिए। तो कहीं ना कहीं बात बनी नहीं। तो एक दिन इसी चक्कर को लेके, क्योंकि दिन में गुरु साटम और उसके बंदे गोल रहते थे, कहाँ छुपते थे कहाँ रहते थे किसी को पता नहीं होता था। तो रात होने के बाद घर से निकलते थे अपने कामों को अंजाम देने के लिए। और उसी तरह एक रात को आ, कोई ढाई बजे रात के, जो अर्ली मॉर्निंग कह लीजिए, गुरु साटम विठल चौहान को उसके घर पे फ़ोन करता है कि मैं एक बड़े ज़रूरी काम से आपको मिलना चाहता हूँ। अब देखिए विठल चौहान ने फ़ोन उठाया और कह दिया आप आ जाओ, ऑफिस में पहुँचो, मैं भी घर से निकल के ऑफिस में आता हूँ। साथ में ऑफिस था, तो उसने अपने आदमी को बोल के ऑफिस खुलवा लिया। तीन चार लोग विठल चौहान के उस ऑफिस में ऑलरेडी थे, चार पांच लोग गुरु साटम के साथ भी थे। तो ये जब ऊपर गए फर्स्ट फ्लोर पे ऑफिस में, तो सब विठल चौहान के लोग और गुरु साटम के लोग एक अलहदा कमरे में बैठ के आपस में गप्पे मारने लगे और गुरु साटम और विठल चौहान एक कमरे में दोनों और थे और तीसरा आदमी कोई नहीं था। तो बातचीत करते करते गर्मा गर्मी हो गई, दोनों ने दारू पी हुई थी। तो उसमें जब टेम्पर्स राइज होते हैं तो फिर अंजाम बुरा होता है। तो उस गर्मा गर्मी में तू तू मैं मैं में गुरु साटम ने अपना रिवॉल्वर निकाल के, पिस्टल निकाल के विठल चौहान को गोली से मार दिया। उसकी कानपट्टी पे कान के नीचे तीन चार गोलियां दबा दी, उस जगह पे मर गया। उसके लोगों की हिम्मत नहीं हुई गुरु साटम को पकड़ने की या उसके लोगों के साथ मुकाबला करने की। तो सुबह तीन बजे अर्ली मॉर्निंग शिवसेना के एक नामचीन एमएलए का मर्डर करके गुरु साटम वहाँ से फरार हो जाता है। अब वो बहुत बड़ी बात थी, बहुत बड़ा बवाल मचा मुंबई शहर में। असेंबली में लोगों के वहाँ से बहसें हुई, शिवसेना के डेलीगेशन जाके मंत्रियों को मिले, पुलिस कमिश्नर को मिले, तो बहुत प्रेशर पड़ा। तो एक दिन गुरु साटम ने अपने आप को पेश कर दिया, क्योंकि अकेले ने मारा था, अकेले को अरेस्ट किया गया। डेढ़ साल तक गुरु सावन गुरु साटम बाइखला जेल में रहा। तभी बाइखला जेल में बड़े लोग भी रहते थे, बाद में उसको लेडीज़ जेल में कन्वर्ट कर दिया था। तो जो अंडर ट्रायल होते थे वो बाइखला में रहते थे और दूसरे लोग आर्थर रोड जेल में रहते थे। खैर, तो डेढ़ साल जेल में रहने के बाद गुरु साटम की ज़मानत होती है और ज़मानत से बाहर आने के बाद गुरु साटम परेल नहीं आता है, अपने घर नहीं आता है। वहाँ से सीधा छोटा राजन से बात करके नाइन्टी टू की बात है, मिडल नाइन्टी टू की, जून जुलाई की कहीं। तो सीधा यहाँ से उत्तर प्रदेश पहुँच के, वहाँ से नेपाल पहुँच के, काठमांडू पहुँच के फ़्लाइट लेता है और सीधा दुबई पहुँच जाता है छोटा राजन के पास। तो छोट वहाँ से आगे बम्बई के काफ़ी लोग थे, जैसे मैंने दो दिन परसों कल वाले एपिसोड में, परसों वाले में आपको बताया कि सुनील सावंत वहाँ पे था, इरफान गोगा वहाँ पे था, अनिल परब वहाँ पे था, संत शेट्टी था, वह शरद शेट्टी वहाँ पे था। ये सब पूरा छोटा राजन और उसके जो लोग थे सब वहाँ पे रहते थे। तो छोटा राजन ने वहाँ दुबई में 89 में जब गया शुरू में, तो इसने दाऊद के साथ हाथ मिलाने के बाद अपना एक बगला वहाँ पे ले लिया था रहने के लिए, और तीन चार कमरे कमामा करके एक जगह है दुबई में, वहाँ पे अपने लोगों के लिए छः कमरे लेके रखे थे जहाँ पूरे इसके गैंग के मेंबर रहते थे। उनके लिए खाने पीने का इंतज़ाम, गाड़ी वाड़ी का इंतज़ाम करके रखा हुआ था। तो उनके साथ ही गुरु साटम ने भी रहना शुरू किया। तो इनकी दोस्ती और करीब, क्योंकि मुश्किल में छोटा राजन ने गुरु साटम की हेल्प की थी और उसका जो बदला था वो गुरु साटम ने छोटा राजन की उसी साल 92 के 92 से लेके 93 तक वो छोटा राजन के साथ रहा। और 93 में जब छोटा राजन के ऊपर तकलीफ़ आई, दाऊद गैंग उसके पीछे पड़ा मारने के लिए, तो वो गुरु साटम ही था जिसने उसको वहाँ से बचा के उसको नेपाल भेजा एजेंसी की मदद से और साथ में गया। और उसके बाद डेढ़ दो साल तक वे पूरी एजेंसीज की निगरानी में मलेशिया में रहे, क्योंकि इनको बहुत बड़ा डर था कि कहीं डी कंपनी जो है वो कहीं भी इनके ऊपर अटैक करके मरवा सकती है। और सबसे ज़्यादा खतरा गुरु साटम की ज़िंदगी पे था, क्योंकि वो शख्स था जिसने छोटा राजन को दुबई से निकालने में बहुत अहम रोल अदा किया था। तो गुरु साटम, छोटा राजन, ये लोग मलेशिया में एजेंसी की निगरानी में रहे। इनका काम सेट करवाया गया, इनको पैरों पे दोबारा खड़ा किया गया ताकि दूध डी कंपनी का जो आगे से कहीं कोई अटैक हो तो ये मिलके उसका मुकाबला कर सके। तो ऐसा ऐसा करके रोहित वर्मा, ये लोग सब साथ में जुड़ते गए, पूरे का पूरा गैंग फिर वहाँ करते करते ये इकट्ठे फिर हो गए। आ, लेकिन बाई आ, कुछ साल 99 तक, टू बी प्रिसाइज 99 तक गुरु साटम छोटा राजन के साथ रहा और उसके साथ मिलके काफ़ी काम किए। और बहुत से काम ऐसे थे जिनमें आम लोगों को पता नहीं है। मुंबई में जो बड़े मर्डर जो छोटा राजन ने करवाए, उन मर्डर्स में तकरीबन सब में रोहित वर्मा और गुरु साटम का हाथ रहता था। वो बाहर से चोरी छिपे हिंदुस्तान में आते थे, नेपाल के रास्ते से या बांग्लादेश के रास्ते से आके अपना काम करके चले जाते थे। ऐसे बहुत से केस हैं जिनमें दो बड़े केस थे। एक दत्ता सामत जो ट्रेड यूनियन लीडर थे, उनका हमने एक एपिसोड बनाया था, आपने सुना होगा थोड़े दिन पहले। दत्ता सामत के मर्डर की पूरी प्लानिंग गुरु साटम ने छोटा राजन के साथ मिलके की और दत्ता सामत को मारने में गुरु साटम का हाथ रहा। उसके बाद जो ईस्ट वेस्ट एयरलाइंस के मालिक को, वाहिद को, जो तकीउद्दीन वाहिद को जो मारा था, उसमें भी गुरु साटम और रोहित वर्मा आके उसमें उस अटैक में शामिल थे। तो इस किस्म के काम करके गुरु साटम फिर वापस चुपके से तरीके से देश छोड़ के फिर वापस बाहर चला जाता था। तो इतने काम करने के बाद आ, कहीं ना कहीं दोस्ती में एक खटास आती है। वो खटास 99 में आती है जब रोहित वर्मा छोटा राजन का खास आदमी बन जाता है और छोटा राजन ने अपने पुराने दोस्तों को छोड़ के रोहित वर्मा के साथ रहना ज़्यादा पसंद करता था। उसके कई और भी कारण थे जो नहीं बताए जा सकते। तो उसको लेके जो एक अनदेखी महसूस की गुरु साटम ने, उसने छोटा राजन से दूरियां बढ़ानी शुरू कर दी। और गुरु साटम अकेला नहीं था, उसमें रवि पुजारी, हेमंत पुजारी, संतोष शेट्टी, ये सब लोग, बालू डोकरे, इस किस्म के लोग जो थे, बालू डोकरे नहीं था, एक और था। तो इन लोगों ने छोटा राजन से दोस्ती तो नहीं तोड़ी, दुश्मनी भी नहीं रखी उसके साथ, लेकिन दूरियां बना ली, अपना अपना काम इंडिपेंडेंट तरीके से करने लगे। और 2000 तक गुरु साटम बैंकॉक मलेशिया छोड़ के वो ऑस्ट्रेलिया में रवि पुजारी के साथ रहना शुरू किया और वहाँ से अपना जो उनका जो एक्सटॉर्शन का ये वो वसूली का वो जो काम था बाहर से बैठे करता रहा। 2000 में जब छोटा राजन पे बैंकॉक में अटैक होता है तो छत से नीचे गिरने के बाद जो सबसे पहला फ़ोन छोटा राजन ने किया था वो गुरु साटम को किया था कि गुरु ऐसे ऐसे हो गया, अब बताओ क्या करें। तो ये देखिए कि फ़र्क आने के बाद भी पहला फ़ोन इंजर्ड होने के बाद, हमले के बाद छोटा राजन गुरु साटम को करता है, किसी और को नहीं करता।
तो छोटा तो गुरु साटम तो ऑस्ट्रेलिया में था, उसने बोला कि बताओ क्या करना है, मैं आऊँ क्या? तो गुरु छोटा राजन ने मना किया कि यहाँ मत आना, तुम्हारी भी जान को ख़तरा हो सकता है, यहाँ काफ़ी प्रॉब्लम होगी। लेकिन ये लगातार जितने दिन छोटा राजन हॉस्पिटल में रहा बैंकॉक के, तब तक गुरु साटम लगातार छोटा राजन के टच में रहा। और उसके बाद जब छोटा राजन वहाँ से भाग के कंबोडिया जाता है, कंबोडिया से तेहरान जाता है, तो पूरे समय गुरु साटम छोटा राजन के टच में था। तो ये थी इनकी दोस्ती की कहानी। आज भी उनकी दोस्ती है, लेकिन बिजनेस कोई नहीं है। आज छोटा राजन तिहाड़ जेल में जे डे के मर्डर केस में उम्र कैद की सज़ा भुगत रहा है और गुरु साटम कहाँ है एग्जैक्टली ये किसी को पता नहीं, शायद ऑस्ट्रेलिया में होगा। इसी तरह हेमंत पुजारी कहाँ है आज तक किसी को पता नहीं। बहुत से लोग इस दौरान मारे गए या जिनकी खबर ही नहीं है कि कहाँ गए। कुछ दुबई में मिसिंग हो गए, कुछ कराची में मिसिंग हो गए, कुछ नेपाल में गए तो मारे गए। लेकिन गुरु साटम एक ग्रेट सर्वाइवर, वो सब इतनी बड़ी समस्याओं से, इतने बड़ी प्रॉब्लम से निकल के आज भी ज़िंदा है। लेकिन थोड़ा उसको शायद खदशा होगा कि उसका बेटा जो उसकी गैर हाज़िरी में मुंबई में उसका काम संभाल रहा था, उसको भी एक एक्सटॉर्शन केस में पुलिस ने अरेस्ट किया हुआ है और वो आर्थर रोड जेल में है। सो दोस्तों, ये कहानी थी गुरु साटम की और छोटा राजन की दोस्ती की। आने दिनों आने वाले दिनों में इसी किस्म के और किस्से कहानियाँ लेके फिर हाज़िर होते रहेंगे। तब तक के लिए आप सबका शुक्रिया, धन्यवाद।